ये दो संस्थाओं ने किया है जो RSS के कार्डर्स हैं। तो मेतेई समाज को बुरा समझना गलत है। ये RSS के ट्रेंड आतंकवादियों को बुरा समझना और उनको सबको पकड़ के अपने बॉसेस के साथ, जो कहां बैठे हैं नागपुर में, जो दिल्ली में बैठे हैं, उन लोगों के समेत जेलों में भिजवाने का काम हर एक भारतीय नागरिक का है। किसी भी समुदाय को बुरा, ये एक बहुत महत्वपूर्ण बात है। यहां भी जो Haryana के सीएम साहब हैं मोनू मानेसर, उनके एक कार्यकर्ता हैं। ये वो कार्यकर्ता हैं जो RSS के ट्रेंड आतंकवादी हैं। यही आतंकवादी जो ये काम करते हैं, ये इलेक्शन के दौरान बूथ कैप्चरिंग का काम भी ये करते हैं। ये भी विपक्ष की पार्टियों को इस बात को समझ लेना चाहिए। इनके साथ कोई भी नरमी पूर्वक बिहेवियर जो है वो देश के लिए घातक सिद्ध होता है। पुलिस के साथ खड़े होके ये आतंकवादी गोलियां चला रहे हैं, पुलिस भी वहां मौजूद है और ये आतंकवादी गोलियां पुलिस के साथ खड़े होकर चलवा रहे हैं। तो ऐसे पुलिस के अधिकारियों को जेल भिजवाने का काम हम दिल्ली दंगों में भी कर रहे हैं और दूसरी जगह भी करेंगे, क्योंकि ये लोग ज्यादा जिम्मेदार हैं RSS और BJP के आतंकवादी कार्डर्स से भी ज्यादा, क्योंकि इनकी जिम्मेदारी है कि इन कार्डर्स को अरेस्ट करें।
हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और सलाम अलैकुम। मैं हूं Mohammad Ahmad kazmi. आज एक ख़ास प्रोग्राम है नज़र दुनिया पर। प्रोग्राम की जगह एक और अहम प्रोग्राम हमें आज करना पड़ा है। देश भर से हमें ऐसे मैसेजेस और पैगामात आ रहे हैं कि Haryana के जो हालात हैं उस पर कुछ और डिटेल से मालूमात आप तक पहुंचाई जाए। आज एक नई दिल्ली में ख़ास प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, जिस प्रेस कॉन्फ्रेंस को Bhanu Pratap Singh, बहुत ही जाने माने वकील और राष्ट्रीय जनहित संघर्ष पार्टी के अध्यक्ष, और Mehmood Pracha जो मिशन सेव कॉन्स्टिट्यूशन के नेशनल कन्वीनर हैं, उन्होंने एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। इसमें गोदी मीडिया का कोई पत्रकार नहीं था, सिर्फ और सिर्फ सोशल मीडिया के लोग थे। नई दिल्ली में Mehmood Pracha साहब के ऑफिस में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है। आज मैं इस प्रोग्राम में ख़ास तौर पर इस पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस को आपको दिखाऊंगा। आम तौर पर प्रेस कॉन्फ्रेंस के छोटे-छोटे टुकड़े आप तक पहुंचते हैं, लेकिन हमारी पूरी कोशिश होती है कि अपने जो दर्शक हैं उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन पहुंचाई जाए ताकि वो नतीजा अपने आप निकाल सकें। Bhanu Pratap Singh और Mehmood Pracha दोनों ही वकील गरीबों के लिए और ज़रूरतमंदों की मदद करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। इस वक्त जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो कुछ कहा गया है आज, उसको आप गौर से सुनें। पहले Bhanu Pratap Singh क्या कह रहे हैं उनको सुने, वो क्या कुछ कह रहे हैं।
आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई है, एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है और वर्तमान में जो सरकार है इसने वो स्थिति पैदा की है जिससे देश में लगातार हिंसा की घटनाएं, नफरत की घटनाएं हो रही हैं। उसी सिलसिले में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई गई है। Haryana में Nuh आपके सामने है, बल्कि अगर आप देखें तो लगातार तीन घटनाएं हुई। मणिपुर सबके सामने ही है, वो लगातार हो रहा है। संसद में प्रधानमंत्री से चर्चा की बात की जा रही है, प्रधानमंत्री संसद में आ नहीं रहे, भाग रहे हैं संसद से। ठीक उसी समय जो घटना हो रही है, ज्ञानव्यापी की घटना हो रही है और ज्ञानव्यापी की घटना पर भी एक बहुत ही गंभीर एक सवाल उस व्यक्ति के खिलाफ खड़ा होता है जो संवैधानिक पद पे है, यानी कि वहां का मुख्यमंत्री, उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री जो संविधान की जिसने शपथ ली है, वो कहता है कि मुसलमानों को अपनी ऐतिहासिक गलती माननी चाहिए और अपने आप पहल करनी चाहिए ज्ञानव्यापी को हिंदुओं को सौंपने की, और अगर उसे ज्ञानव्यापी को मस्जिद कहा जाएगा तो विवाद होगा। मतलब एक धमकाने की भाषा और संवैधानिक पद पर बैठा हुआ व्यक्ति, और उस समय जिस समय मामला कोर्ट में चल रहा है, और उसके साथ ही अब एक और जो घटना हुई है जो सबको वाकई में बहुत दुख देने वाली घटना है, वो है Haryana, Haryana के Nuh में। और Nuh के बाद में जो सारी घटना आगे हुई है, जैसे तनाव आपका फरीदाबाद में भी है, Gurgaon में भी है, आगे पलवल तक पहुंच गया, उधर पानीपत सोनीपत तक पहुंच गया।
Gurgaon में।
और देखिए मजेदार बात कि Haryana के कई हिस्सों से, हो सकता है और राज्यों से भी लोग आए हों, जिस यात्रा की जिस यात्रा की वो शुरुआत वहां से कर रहे हैं, जिस यात्रा को निकालने की बात कर रहे हैं, जल चढ़ाने के लिए, उसमें अलग-अलग जगह से लोग आए हुए। तो ये जो गंभीर परिस्थिति है, इस परिस्थिति ने वाकई देश को जो है बहुत संकट में डाल दिया है। और आप तीनों राज्य देखेंगे, मणिपुर हो तो, उत्तर प्रदेश हो तो, Haryana हो तो, तीनों राज्यों में राज्य सरकार है भाजपा की और केंद्र में है ही सरकार। तो जहां भी ये सब कुछ हो रहा है, हिंसा जो फैलाई जा रही है, मारकाट जो मारी जा करी जा रही है, नफरत जो फैलाई जा रही है, देश का माहौल खराब करने की जो कोशिश की जा रही है, यही डबल इंजन की सरकार लगातार ये काम कर रही है। और ये बाकायदा सोची समझी साजिश है और चारों इसमें शामिल हैं, और भी होंगे लेकिन चारों चारों कौन कौन? RSS इसमें शामिल है, Vishwa Hindu Parishad इसमें शामिल है और Bajrang Dal शामिल में है, शामिल है इसमें, और साथ में भारतीय जनता पार्टी।
और प्रधानमंत्री खुद इन सब में शामिल हैं, अपने आप को अलग नहीं कर सकते। नब्बे दिन से प्रधानमंत्री मणिपुर पर कुछ नहीं बोले, क्या हाल हुआ है आप सब जानते हैं। वहां पर Haryana में घटना हो रही है, प्रधानमंत्री के मुंह से एक शब्द नहीं निकला है। क्या उसे रोका नहीं जा सकता था? Nuh में जिस पर्टिकुलर जगह से वो सारी चीजें हुई, वहां पर तीन घंटे तक पुलिस का आता पता नहीं था जिस समय इस घटनाएं हुई। तो कहां थी पुलिस? कौन था पुलिस को रोकने वाला? क्या पुलिस अपने आप वहां से गायब हो गई? या ऊपर से कोई आदेश था कि भी कुछ होने दो, कुछ करना नहीं? और जो सवाल सामने आ रहे हैं, खुद BJP के सांसद, विधायक और मंत्री ये सवाल उठा रहे हैं कि आप शोभा यात्रा लेके जा रहे हैं, उसमें हथियारों का क्या काम है? और हथियार भी अत्याधुनिक हथियार हैं, रिवॉल्वर हैं, पिस्टल हैं, राइफल्स हैं, साथ में तलवार तो आम ही हो गई उनके लिए। ये कैसी शोभा यात्रा है? तो ये जानबूझकर इस देश का माहौल खराब करने के लिए केंद्र सरकार द्वारा, मोदी सरकार द्वारा और राज्यों में भिन्न भिन्न जो BJP की सरकारें हैं उनके द्वारा प्री प्लान ये सब कुछ किया जा रहा है। और ऐसा लगता है कि जो सतपाल मलिक जी जो पूर्व गवर्नर हैं, वो जो बात कह रहे हैं, लगता है इन सब घटनाओं को देख के कि उनकी बात, एक एक बात उनकी सही साबित होगी। जैसे जैसे चुनाव केंद्र का, लोकसभा का चुनाव पास में आता जा रहा है, और उससे पहले आप जानते हैं चार राज्यों के चुनाव होने हैं, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना। उनके चुनाव तो नवंबर दिसंबर में ही होने हैं, और फिर उसके बाद में जो है अप्रैल मई में चुनाव होना है लोकसभा का। तो ये जो सारी चीजें हो रही हैं, उस देखते देखते हर जगह ये माहौल हो रहा है। नोएडा में भी एक बड़ी, मतलब उसकी वो हुई है, उसके खिलाफ रैली वगैरह हुई है उसके संबंध में। और एक और मजेदार जो बात है कि इसके सिलसिले में RSS कई जगह पर आंदोलन करने की और यूं कहें कि वो प्रदर्शन करने की अनुमति मांग रहा है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई ये तो प्रशासन का काम है, वो अपना काम करें, प्रशासन यहां किस बात के लिए आया है, पुलिस अपना काम करे। सो तेईस जगह के लिए तो केवल दिल्ली में ही RSS कह रहा है प्रदर्शन करने की। क्या है इसका मतलब? इसका मतलब साफ है कि जब जो जनता के जुड़े हुए जितने भी मुद्दे हैं उन पर आप पूरी तरह से फेल हो चुके हो। तीन महीने से मणिपुर में हिंसा चल रही है, संसद में आप जवाब नहीं दे रहे, अविश्वास प्रस्ताव केंद्र सरकार के खिलाफ लाया गया, मोदी सरकार के खिलाफ, और सुप्रीम कोर्ट के सामने जो फैक्ट आए हैं, जो सुमोटो एक्शन सुप्रीम कोर्ट ने लिया है, उसमें जिस तरह से केंद्र सरकार, मोदी सरकार एक भी सवाल का जवाब देने में समर्थ नहीं है और पूरी तरह से नंगी हो गई दुनिया के सामने। उन सारी स्थितियों से घिरते हुए तब यह साजिश के तहत यह सब कुछ किया गया है। अन्यथा चंद गुंडे आके इस तरह से भड़काने वाली बात कर रहे हैं और पुलिस उनको कुछ भी नहीं कर सकती। तो कहां है एनआईए इनकी, कहां है सीबीआई इनकी, कहां है इंटेलिजेंस इनका, लोकल पुलिस क्या कर रही है, ये फौज जो है इनके पास में ही क्या कर रही है। छह लोगों की मौत हो गई इस हिंसा में बेवजह, जिसका कोई अर्थ नहीं था, दो होमगार्ड वाले मारे गए। तो हम इसकी कड़े शब्दों में भर्त्सना करते हैं, हम इसका कड़े शब्दों में विरोध करते हैं। वहां के लोग लगातार हमारे संपर्क में हैं और हम लोग वहां किस तरह से वहां जाएं, किस तरह का प्लान हो, ये इस बात पर निर्भर करता है कि जो वहां के साथी हैं, क्योंकि केवल वहां जाके और आप केवल पर्यटन करके आ जाएं उसका कोई अर्थ हम नहीं समझते। आप जानते हैं महमूद भाई ने जिस समय जहां दिल्ली दंगा हुआ था, इन्होंने व्यक्तिगत रूप से जाके पूरी दिल्ली में जहां जहां सब इफेक्टेड लोग थे जाके उनसे बात की, उनकी बातों को सुना और उसके बाद में जो मुकदमे हैं लगातार हम लोग लड़ रहे हैं। तो हम जाने का मतलब हमारा यह है, अगर हम जाएंगे तो कोई अर्थ है उसका, उनको जो लीगल एड चाहिए वो प्रोवाइड कराएंगे, उनके जो मुकदमे हैं वो उनको लड़ेंगे, और साथ में जो पुलिस की ये गुंडागर्दी है और पुलिस की जो नाकामी है, ये यूं कहे कि पुलिस भी उसी षड्यंत्र में शामिल है। और जिस तरह से अब गांव-गांव जाके घर-घर से लड़कों को उठा रही है, नौजवान बच्चों को उठा रही है पुलिस, ये सारा सब कुछ रुके, पुलिस की तानाशाही गुंडागर्दी रुके तो जाएंगे हम लोग वहां से। जब लोग सारी चीजों को समझ के हम लोगों से अप्रोच कर रहे हैं, बात हमारी मानेंगे, देन उसके बाद हम लोग भी वहां पर जाएंगे। इसी सिलसिले में आज हमने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई है और हमारी हिदायत, हम चेतावनी देना चाहते हैं केंद्र सरकार को और राज्य सरकार को और विशेषकर RSS को कि ये जो देश का माहौल खराब करने की आप कोशिश कर रहे हैं, इसे न करें। इससे किसी का भला होने वाला नहीं है। आज तक हिंसा में कभी किसी का भला नहीं हुआ। और साथ के साथ जो भी वहां पर लोग हैं, Mewat के जितने भी लोग हैं, हालांकि वहां वो ऐसा इलाका है, उन्नीस सौ सैंतालीस में जब देश में कई जगह पर दंगे हुए, Mewat के इलाके में कोई दंगा नहीं हुआ। और उन्नीस सौ बानवे में भी जब बाबरी मस्जिद के बाद में कई जगह वारदातें हुई, वहां तब भी कुछ नहीं हुआ।
और वो उसी स्थिति में है जबकि वहां की 80% आबादी मुस्लिम आबादी है, लेकिन लोगों की समझदारी का, लोगों की सहन शक्ति का स्तर इतना है कि वो किसी भी तरह से इस बहकावे में नहीं आते हैं। और इस बार तो केवल उन्होंने नहीं, जो भिन्न भिन्न समाज के लोग हैं, जैसे उकसाने की कोशिश की, और अभी भी आप सोशल मीडिया में देख रहे हैं किसानों को उकसाया जा रहा है। मोनू मानेसर के नाम के साथ में यादव लगा के उसको कहा जा रहा है कि मोनू यादव मानेसर, मोनू मानेसर यादव करके, मतलब इस तरह से उकसाने की कार्रवाई की जा रही है। बावजूद उसके किसान, वहां के जो लोग हैं, भिन्न भिन्न कम्युनिटी के लोग हैं, वो उकसावे में नहीं आए और एक तरह से RSS के और Bajrang Dal और इनके Vishwa Hindu Parishad के मंसूबों पर पानी वहां की पब्लिक ने फेर दिया है। पर फिर भी यह घटना दुखद है और सोशल मीडिया के माध्यम से जो इनके IT cell के कीड़े हैं, तनखैया कीड़े, ये लगातार जो गंदगी फैला रहे हैं, उससे माहौल कभी भी बिगड़ सकता है। हम इस सब की भर्त्सना करते हैं और उन लोगों से हम उम्मीद अपील करते हैं वहां के Mewat के लोगों से, किसी भी कीमत पर किसी भी तरह की उकसावे की कार्रवाई में ना आए, शांति बना के रखें ताकि माहौल खराब ना हो, क्योंकि ये यही चाहते हैं। ये उकसावे की कार्रवाई करने के लिए कुछ भी गंदा बोलेंगे, कुछ भी करेंगे और उसके बाद आप जानते हैं माहौल खराब होगा तो उसका फायदा इन्हीं को मिलेगा। ये वही लेना चाहते हैं, वही करना चाहते हैं। तो सब लोगों से अपील है, वहां के लोगों से और देश के सभी लोगों से अपील है, इस गंदगी से बचें। और जिस तरह से अब आप पब्लिक इनका जवाब देने लगी है, उसी तरह से लगातार इनके हर मंसूबों को फेल करें ताकि देश का माहौल बिगड़े नहीं, शांति व्यवस्था बनी रहे। और आगे हमारे भाई, बड़े भाई Mehmood Pracha जी इस विषय में आपको संबोधित करेंगे, बताएंगे और उसके बाद आपके जो सवाल हो प्लीज आप पूछिए।
और अब इसके बाद आप Mehmood Pracha साहब को सुने कि वो क्या कुछ कह रहे हैं और वो क्या कुछ करना चाहते हैं। उन्होंने बताया कि फरवरी 2020 में जो नॉर्थ ईस्ट दिल्ली में मुसलमानों के ख़िलाफ़ फसादात किए गए थे, जिसे सांप्रदायिक दंगे कहा गया था, उसमें वो फ़ौरन एक्टिव हो गए थे। मैं वहाँ पर ग्राउंड ज़ीरो पर जाकर के उन्होंने लोगों से मुलाकातें की थी, हालात को समझा था और आज अदालतों में बहुत से पुलिस वाले, बहुत से RSS के लोग मुकदमों का सामना कर रहे हैं और Mehmood Pracha और उनके साथी उसे बहुत मजबूती से लड़ रहे हैं। अब सुनिए Mehmood Pracha साहब क्या कुछ कह रहे हैं।
सबसे पहले तो मैं बहुत इस दुख भरे माहौल में भी आज एक जो आशा की किरण नज़र आ रही है और वो बहुत बड़ा चेंज जो हम देख पा रहे हैं, वो आप सब लोग जो कि देश का चौथा स्तंभ हो, असली प्रेस, वो क्रिमिनल मीडिया नहीं जो नोएडा के बड़े बड़े टेलीविज़न चैनल्स जिनको अपने आप को मेन स्ट्रीम मीडिया कहते हैं, जिन्हें हम क्रिमिनल मीडिया कहते हैं, उन सब से ज़्यादा, उन सब की व्यूअरशिप से ज़्यादा आज जितने आप लोग यहाँ बड़ी संख्या में आए हो इस विषय पर, ये इस बात का साफ सबूत है कि अब हम लोगों की, अंबेडकरवादियों की आवाज़ जो है, पूरा देश आप लोगों के माध्यम से इस क्रिमिनल मीडिया से कई गुना ज़्यादा सुनने वाला है आने वाले टाइम में। आज आप लोगों की इतनी बड़ी संख्या में उपस्थिति इस बात को दिखाती है और इससे हम बाकी सभी भी अंबेडकरवादियों से ये गुजारिश करते हैं कि आए सामने और असली जो सोशल मीडिया है, जो असली मीडिया है, असली चौथा स्तंभ है, उसका प्रयोग करके आगे बढ़ें। और ये जो देश विरोधी, संविधान विरोधी, भारत विरोधी, इंडिया विरोधी ताकतें हैं, उनको देश से उखाड़ फेंके और इनके सही स्थानों पर जेलों में, हमारे देश में बहुत सारी जेलें हैं जिनमें इन लोगों को RSS और BJP के लोगों को पहुंचाना इस देश के हर एक सच्चे और अच्छे नागरिक का कर्तव्य है, फर्ज है, क्योंकि ये लोग देश तोड़ने के लिए आज अपनी पूरी ताकत लगा रहे हैं, भारत को ख़त्म करके हिंदू राष्ट्र बनाने की चेष्टा कर रहे हैं, भारत का संविधान खत्म करने की चेष्टा कर रहे हैं। अब अभी Haryana Nuh की आप लोगों ने बात सुनी। हम लोग अंबेडकरवादी इस बात को साफ साफ तौर पे कहते हैं कि ये किसी भी प्रकार से अचानक नहीं होती हैं घटनाएं, चाहे वो मणिपुर हो, आरामबाई तेंगुल और मैतेई लेपुम नाम की दो संस्थाएं हैं जो RSS की Bajrang Dal जैसी संस्था है मणिपुर में। ये जो गुज अभी यहाँ जो हुआ है Haryana में, शुरुआत Nuh चल के कौन गया? अगर हिंदू समुदाय भी, चाहे वो किसी भी समुदाय के लोग थे, अगर शोभा यात्रा निकाल रहे होते, अगर अपनी धार्मिक यात्रा निकाल रहे थे, तो ये सब बिल्कुल कुछ नहीं होता। और ज़्यादातर लोग अपनी धार्मिक भावनाओं से ही जाते हैं। लेकिन जो समझने वाली बात है वो ये है कि इन लोगों में RSS द्वारा ट्रेंड मणिपुर में भी, यहाँ गुजरात में भी, यहाँ यूपी में भी, यहाँ Haryana में भी, और जहाँ जहाँ इस प्रकार की घटनाएं होती हैं, बिहार शरीफ में भी आपने देखा, तो इनके ट्रेंड RSS के जो आतंकवादी कार्डर्स होते हैं, जिनको ये ट्रेन करते हैं, आप लोग आप लोग ही दिखा रहे हैं ना, ये वीडियोस सोशल मीडिया पे ही आ रही हैं आप लोगों के माध्यम से, पिस्तौलों की ट्रेनिंग देते हुए Bajrang Dal के लोगों को, हथियार बांटते हुए आप ही लोग दिखा रहे हैं ना, वो क्रिमिनल मीडिया तो नहीं दिखाती। तो ये आतंकवादी संगठन जो हैं, इनको जो इनके हथियारबंद ट्रेंड सिपाही हैं एक तरह से, जो आतंकवादी हैं, जिस आतंकवादी एक संगठन की सरगना जो थी साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर, वो वैसी ही संस्थान जो RSS द्वारा ट्रेंड है, वो लोग ऐसी जगहों पे जाते हैं, ऐसे जलूसों में जाते हैं, अपने कार्डर्स भेजते हैं और वो शरारत करते हैं, वो लोग आग लगाते हैं, वो लोग हमले करते हैं। पूरा कोई भी समुदाय कोई ऐसी गलती नहीं करता है। एक तो हमें ये बात अच्छी तरीके से आपके माध्यम से पूरे देश को समझ लेनी चाहिए। मणिपुर में मेतई समाज ने नहीं किया है, ये दो संस्थाओं ने किया है जो RSS के कार्डर्स हैं। तो मेतई समाज को बुरा समझना गलत है, ये RSS के ट्रेंड आतंकवादियों को बुरा समझना और उनको सबको पकड़ के अपने बॉसेस के साथ, जो कहाँ बैठे हैं, नागपुर में, जो दिल्ली में बैठे हैं, उन लोगों के समेत जेलों में भिजवाने का काम हर एक भारतीय नागरिक का है। किसी भी समुदाय को बुरा बनाने की कोशिश ये लोग ही करते हैं और ये इतने बेशर्म हैं कि खुद अपने समुदाय को भी बताना चाहते हैं कि ये दो समुदायों में झगड़ा हुआ है। झगड़ा कौन करता है? RSS और BJP के कार्डर्स। ये एक बहुत महत्वपूर्ण बात है। यहाँ भी जो Haryana के सीएम साहब हैं मोनू मानेसर, उनके एक कार्यकर्ता हैं। ये वो कार्यकर्ता हैं जो RSS के ट्रेंड आतंकवादी हैं। यही आतंकवादी जो ये काम करते हैं, ये इलेक्शन के दौरान बूथ कैप्चरिंग का काम भी ये करते हैं। ये भी विपक्ष की पार्टियों को इस बात को समझ लेना चाहिए। इनके साथ कोई भी नरमी पूर्वक बिहेवियर जो है वो देश के लिए घातक सिद्ध होता है। तो राजस्थान सरकार ने मोनू मानेसर, जो कि BJP और RSS का एक कार्डर है, आतंकवादी कार्डर है, उसको अरेस्ट ना करके, उसके ऊपर आतंकवाद की का मुकदमा ना दर्ज करके, ये गलती राजस्थान सरकार की है जो पूरे देश को भुगतनी पड़ सकती है। तो राजस्थान सरकार को इस बात को चेत जाना चाहिए और मोनू मानेसर को आतंकवाद की घटनाएं करने के लिए अरेस्ट करना चाहिए। ये बहुत महत्वपूर्ण बात है, क्योंकि यही मोनू मानेसर और इस जैसे दूसरे कार्डर्स RSS के कल राजस्थान में बूथ कैप्चरिंग करेंगे, तब इलेक्शन के टाइम ये कुछ नहीं कर पाएंगे, कांग्रेस की जो सरकार है वहां। तो हम लोग, जैसे दिल्ली दंगों का भी भानु भाई ने उदाहरण दिया, हम लोग क्या करते हैं, सरकारी अधिकारी पुलिस के अधिकारी जो संविधान की शपथ लेके काम करने के लिए बाध्य हैं, क्योंकि उन्होंने संविधान की शपथ ली है, वो जब कानून तोड़ते हैं, जैसे अभी मोनू मानेसर को, और ऐसी वीडियोस भी आप लोगों के माध्यम से सामने आ रही हैं जहां पुलिस के साथ खड़े होके ये आतंकवादी गोलियां चला रहे हैं, पुलिस भी वहां मौजूद है और ये आतंकवादी गोलियां पुलिस के साथ खड़े होके चलवा रहे हैं। तो ऐसे पुलिस के अधिकारियों को जेल भिजवाने का काम हम दिल्ली दंगों में भी कर रहे हैं और दूसरी जगह भी करेंगे, क्योंकि ये लोग ज़्यादा जिम्मेदार हैं RSS और BJP के आतंकवादी कार्डर्स से भी ज़्यादा, क्योंकि इनकी जिम्मेदारी है कि इन कार्डर्स को अरेस्ट करें। भले ही कितना भी प्रेशर हो अमित शाह जी की तरफ से, भले ही खट्टर साहब की तरफ से कितना भी प्रेशर हो, भले ही चीफ मिनिस्टर मणिपुर का कितना भी प्रेशर हो, पुलिस को काम संविधान के दायरे में करना है, सरकारी अफसरों को काम सरकार संविधान के दायरे में रह के संविधान की जिम्मेदारी के तहत करना है। यही काम हम लोग मणिपुर से भी जाएंगे, वहां से भी हमारे पास आ रही है रिक्वेस्ट, जो हम जाएंगे वहां भी, और Nuh भी जाएंगे, वहां से भी हमारे पास लोग आ रहे हैं। लेकिन हम जाएंगे तो हम ये संवैधानिक वार्निंग दे रहे हैं, वैधानिक वार्निंग दे रहे हैं सभी पुलिस के अधिकारियों को, सभी सरकारी अधिकारियों को, कितना भी प्रेशर पॉलिटिकल आपके आकाओं की तरफ से हो, आप वो काम करोगे जो कानून आपसे कहता है करने के लिए, उसके बाहर जाके काम करोगे तो आप भी अपराधी हो जाओगे। ये सोच समझ के आप जो भी कार्य कर रहे हो करो, वरना कानून आपको पड़ेगा, संविधान पकड़ेगा। संविधान और कानून के हाथ बहुत लंबे होते हैं। तो हम Nuh की जनता से और मणिपुर की जनता से और देश के Gurgaon की जनता से ये कहते हैं, कह रहे हैं कि हम लोग आएंगे और हम ऐसे सभी शक्तियों को जो देश तोड़ना चाहती हैं, देश का माहौल ख़त्म करना चाह रही हैं, ख़राब करना चाह रही हैं। और Gurgaon में देखिए क्या शरारत कर रहे हैं, दिल्ली में क्या शरारत कर रहे हैं। इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट, फॉरेन इन्वेस्टमेंट Gurgaon में आया हुआ है, उसको सब खराब करने की चेष्टा जो है ये आतंकवादी संगठन कर रहे हैं। Gurgaon में जो इन्होंने आतंकवाद की घटनाएं शुरू की हैं Nuh के बाद, तो ये लोग देश के दुश्मन हैं, ये लोग संविधान के दुश्मन हैं और ये लोग इस देश के सच्चे और अच्छे नागरिकों के सबके दुश्मन हैं। ये बात हमें समझ लेनी चाहिए और इसके लिए हम सबको मिल के काम करना है। ख़ास तौर पे हम लोगों को इन पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं, जो नॉन BJP की पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, उनसे भी ज़्यादा हमें अंबेडकरवादियों की जिम्मेदारी है, क्योंकि लोग पॉलिटिकल पार्टीज़ से भी ज़्यादा आज किसी पर भरोसा करते हैं तो अंबेडकरवादियों पे करते हैं। और जो सोशल लोग एक्टिव हैं, जो सिविल सोसाइटी के लोग हैं, जेन्युइन, वो फ्रॉड वाले नहीं, जेन्युइन जो लोग हैं उन पे भरोसा करते हैं, जो जान हथेली पे लग के सच को सच और झूठ को झूठ बोलने की ताकत रखते हैं। जो हम जैसे लोग हैं जो सीधा बोल रहे हैं कि ये सब गतिविधियां RSS और BJP ने कराई हैं, अमित शाह साहब ने कराई हैं, खट्टर साहब ने कराई हैं, मणिपुर के चीफ मिनिस्टर ने कराई हैं, ये जो बोलने की, और इसी वजह से प्रधानमंत्री खामोश क्यों हैं? बोलते ही चोरी पकड़ी जाएगी, इसीलिए खामोश हैं। चोर हमेशा बचता है और आप जैसे लोग अब हैं कोई, अब जब प्रेस कॉन्फ्रेंस कभी मोदी जी ने कर ली, तो ऐसा तो नहीं होगा ना कि आप में से कुछ लोग भी वहां ना हो, आपसे डर के मोदी जी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर रहे हैं, वरना जो ये इनकी क्रिमिनल मीडिया है उनके साथ तो ये कभी भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकते हैं। तो आप लोगों को भी बहुत बहुत मुबारकबाद है, आप लोगों की वजह से, आप लोगों की वजह से मोदी जैसे व्यक्ति सब कुछ लाखों करोड़ रुपए खर्च करने के बाद ये मीडिया मैनेजमेंट का, फिर भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने से डरते हैं, मणिपुर के मामले में बोलने से डरते हैं, बेरोजगारी के मामले में बोलने से डरते हैं, चाइना के मामले में बोलने से डरते हैं, किसी भी मामले से बोलने में डरते हैं, तो वो सिर्फ और सिर्फ आप लोगों की वजह से है। उसके लिए मैं आप लोगों को मुबारकबाद भी देना चाहता हूं। धन्यवाद।
आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की खूबी और ख़ास बात ये थी कि इसमें ये दोनों वकील इस बात के लिए तैयार हैं कि जो Gurugram में, जो Nuh में लोग हैं, अगर वो उनके पास आएंगे तो वो ज़रूर उनकी कानूनी मदद करेंगे और कानूनी मदद जब वो करते हैं तो बहुत ही बहुत ही बेहतरीन नतीजे आते हैं। मेरी आप सभी को, दर्शकों को एक तरह से राय है कि इसको बहुत अच्छी तरह से देखें, अपने साथियों को इसको फॉरवर्ड करें ताकि जो विक्टिम्स हैं उन तक ये बात पहुंच सके और कानूनी लड़ाई सही वक्त पर सही तरीके से लड़ी जा सके, शुरू की जा सके। देश के संविधान में बहुत सी गुंजाइश है, कानून के ज़रिए हम ज़रूर अपने जो देश के जो दुश्मन हैं उनके ख़िलाफ़ लड़ सकते हैं। ये बात बहुत ही अहम है। ये प्रोग्राम आपको कैसा लगा आप ज़रूर अपने कमेंट्स में लिखें और बताएं कि क्या हम इस तरह के प्रोग्राम और भी आप तक पहुंचाते रहें। आप अपनी राय ज़रूर लिखें। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। धन्यवाद, शुक्रिया। जय भारत, जय हिंद।
Media Star World के और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं। और अगर हमारी खबर सच्ची और अच्छी लगे तो अपने व्हाट्सएप, Instagram, फेसबुक और Twitter अकाउंट पर ज़रूर शेयर करें।